हेलो फ्रेंड्स, गिट सीखने की सीरीज में आज हमारा लेक्चर नंबर 21 है और आज हम जो टॉपिक सीखेंगे वो मैं बता रहा हूँ गिट के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक है और ये 99% लोगों को पता ही नहीं है, लेकिन जब आप इसके बारे में जान जाओगे तब आपको पता चलेगी कि लोग कितनी बड़ी चीज मिस कर रहे हैं गिट के अंदर। और ये गिट का one of the most powerful feature है जो आपको आना जरूरी है। और क्योंकि हम इस सीरीज के अंदर काफी आगे बढ़ गए हैं तो अब मैं आपके सामने advance concept, advance plus useful concept ला रहा हूं। अभी तक आपने 20 लेक्चर देखे हैं, कहीं पर भी आपको ऐसा नहीं लगा कि हाँ ये चीज फालतू की है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के फटाफट शुरू करते हैं आज का लेक्चर और देखते हैं कि ये कितना इंपॉर्टेंट है और क्यों इंपॉर्टेंट है। तो अब मैं आपको एक चीज बताता हूं कि जब आप इंडस्ट्री के अंदर चले जाओगे और एक प्रोजेक्ट के अंदर काम करोगे, ठीक है, रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट के अंदर, और जो ट्रैक हो रहा है किससे, गिट से। ट्रैक किससे हो रहा है, गिट से, ठीक है। मान लीजिए कि मेरा एक प्रोजेक्ट है कोड House का, कोड House ऐप, ठीक है। तो ये मेरा प्रोजेक्ट है, ये काफी बड़ा प्रोजेक्ट है और इसको हम ट्रैक कर रहे हैं गिट की हेल्प से। अब क्या है कि इसके अंदर मल्टीपल लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, मल्टीपल लोग अलग-अलग फंक्शनैलिटी पे काम कर रहे हैं। अब एक्चुअल काम होता कैसे है मैं आपको बताता हूं। तो मान लीजिए कि आप एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो और आप कंपनी के अंदर गए और आपको कहा कि इस ऐप के अंदर लाइव क्लासेस का फीचर आप ला दो, ठीक है, ये एक नया फीचर है। तो अब आप क्या करोगे, अब आप कहोगे कि सर सबसे पहले जैसा कि आपने बताया कि हम वो ब्रांच लेंगे जो मेन ब्रांच है, तो ये आपकी रही मेन ब्रांच जो प्रोडक्शन के अंदर चलती है। वो ब्रांच का पता कैसे चलेगा, वो आप जब प्रोजेक्ट के ऊपर जाओगे तो आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा। उस मेन ब्रांच से आप एक नई ब्रांच बनाए, जैसे कि लाइव क्लासेज, ठीक है, और यहाँ पे आपने आईडी दे दी 776, जो आपको टास्क मिला था उसकी आईडी है जो भी है, और इसके आगे आपने आईडी दे दी 776, यानी कि आपकी जो टास्क मिला था उसकी आईडी 776 है। अब आपने ब्रांच बना ली। अब आप क्या करते हो कि इसके अंदर मान लीजिए कि आपने आज काम स्टार्ट कर दिया और आपने इन तीन फाइलों के अंदर चेंज किया, 1 2 3 और ये चार फाइलों के अंदर आपने चेंजेस किया। चेंजेस करने के बाद में अब आपको क्या लगा, अब आपको लगा कि हाँ आज का मेरा काम हो चुका है, ठीक है, या फिर मैंने लाइव क्लासेस के फीचर को इम्प्लीमेंट करने के लिए एक स्टेप को कंप्लीट कर लिया है। अब क्योंकि मुझे कल यहीं से रिज्यूम करना है, तो होता क्या है कि जब आप एक प्रोजेक्ट के ऊपर काम करते हो तो शाम तक होते होते हमको ये बताया जाता है कि आपको कभी भी ये चेंजेस है ये अपने लोकल पे नहीं रखना चाहिए। क्यों नहीं रखना चाहिए कि मान लीजिए कि आपका कंप्यूटर क्रैश हो गया, आपकी हार्ड डिस्क क्रैश हो गई, तो आप क्या करोगे, आपने जितना भी काम किया वो सारा सारा लॉस्ट हो जाएगा। तो बेटर है कि आप इस कोड को गिट के ऊपर डाल दो, ठीक है। जैसे ही आपका काम हुआ, काम होने के बाद में आप गिट के ऊपर डाल दो। अब आप कहोगे कि सर रोज रोज थोड़ी हमारे कंप्यूटर के अंदर आग लगती है, कोई जरूरी नहीं है गिट के अंदर डालना।
सॉरी गिटहब के अंदर। कोई जरूरी नहीं है गिटहब के अंदर डालना, लेकिन लोग क्या करते हैं, इसको गिटहब में अंदर डाल देते हैं। अब गिटहब के अंदर हम कैसे डालेंगे, मान लीजिए कि आपको गिटहब के अंदर भी नहीं डालना, लेकिन आपको क्या है कि ये लग रहा है कि यार देखो इन पांच फाइलों के अंदर मेरे एक बार के लिए चेंज हो गए, मैंने एक स्टेप अचीव कर लिया है, तो मैं एक बार इनको कमिट कर देता हूँ, क्यों, कहीं ये चेंजेस उड़ ना जाए। तो आप सेफ साइड में जाने के लिए क्या करते हो, इन चेंजेस को कमिट कर देते हो। अभी आपका काम हुआ नहीं है तो आप लिखोगे कमिट, और कमिट के अंदर आप मैसेज डाल दोगे कि step one adding button part is completed. ये आपने कमिट क्यों किया, ताकि मेरे चेंजेस उड़ ना जाएं। अब अगले दिन आपने क्या किया, इन पे वापस काम स्टार्ट किया, तो आपने उन चार फाइलों के अंदर तो काम स्टार्ट किया, आपने इन दो तीन फाइलों के ऊपर और काम स्टार्ट किया, ठीक है। ये फर्स्ट डे की बात है, फर्स्ट डे, और ऐसा ही होगा, आप रियल वर्ल्ड में जाओगे तो ऐसा ही होगा, ठीक है। ये अपना सेकंड डे, तो आप चाहो तो इसको गिटहब पे भी डाल सकते हो, गिटहब पे डालोगे तो आपको कमिट करना पड़ेगा, ठीक है। मान लीजिए आपने डाला या नहीं डाला वो आपकी चॉइस है, लेकिन आपने क्या किया, आज काम किया, इसको कमिट कर दिया, क्यों, ताकि आपका काम उड़े ना। हालांकि ऑटोमेटिकली नहीं उड़ता है, लेकिन किसी वजह से मान लीजिए कि आपकी फाइलें के चेंजेस उड़ गए हैं, तो उस केस में क्या होता है कि आपको दोबारा से काम करना पड़ता है, तो better to be in safe side आपने कमिट कर दिया। सेकेंड डे आया, आपने इन्हीं चार फाइलों के अंदर थोड़ा और कोड किया, दो नई फाइलें बनाई, इनके अंदर काम किया और आपने लिखा कमिट कर दिया step two adding added server key and configuration, ठीक है, ये आपने काम कर दिया। उसके बाद में आप आए तीसरे दिन, तीसरे दिन आपने इनमें दो तीन फाइलों में चेंजेस किया और उसके बाद में एक दो नई फाइलों में चेंजेस किया तो किया नहीं, पुराने वाले में किया। और थर्ड दिन आपने क्या किया कि लिख दिया कि कमिट आपने क्या डाला, लाइव फीचर इंप्लीमेंटेड, ठीक है, आपने लाइव फीचर को इंप्लीमेंट कर दिया। तीन दिन में आपका लाइव फीचर हो गया। लेकिन क्या हुआ, आपको एक फीचर इंप्लीमेंट करने के लिए आपने तीन कमिट किए हैं, ध्यान रखिए। अब क्या हुआ कि आप एक चीज भूल गए, अरे यार मुझे प्रॉपर्टीज फाइल के अंदर तो वैल्यू डाली नहीं, मैंने तो हार्ड कोड कर दी। तो आपने क्या किया कि एक नई फाइल, आपने क्या किया कि सारी सारी प्रॉपर्टीज को नई फाइल के अंदर डाल दी और आपने एक और कमिट बना दिया, ठीक है। आपने कमिट क्या बनाया कि added properties to config file. आपने कॉन्फ़िग फाइल के अंदर प्रॉपर्टीज को ऐड कर दिया। अब क्या हुआ कि आपका ये फीचर कंप्लीट हो चुका है, आपका फीचर रेडी है आप अपने बॉस को दिखाने के लिए कि बॉस मैंने अपना काम कर दिया है, अब आप इसको मेन कोड में मर्ज कर दीजिए। तो अब इस चीज को ध्यान से देखिए कि आपको एक फीचर इंप्लीमेंट करना था, आपको टास्क दिया था कि लाइव क्लासेस का फीचर इंप्लीमेंट करो। तो आपने क्या किया, एक नई ब्रांच बनाई, ठीक है, लाइव अंडरस्कोर क्लासेज, और इसके अंदर सेवन सेवन सिक्स, ठीक है। इसके अंदर आपने क्या किया, चार कमिट किए, ठीक है, commit one, commit two, commit three, commit four. चार कमिट क्यों किए कि हम अपने हर दिन के काम को सेव कर रहे थे ताकि इन वर्स्ट केस ये कभी उड़े ना। तो आपको पता है कि जब ये फोर्थ कमिट कंप्लीट हुआ तब जाके हमारी ये फंक्शनैलिटी इंप्लीमेंट हुई। इसके बाद में हम कह सकते हैं कि इंप्लीमेंटेड लाइव क्लासेस फंक्शनैलिटी, ठीक है, ठीक है, यानी कि जब अपन ने फोर्थ कमिट किया उसके बाद में अपनी फंक्शनैलिटी पूरी रेडी है। लेकिन अब अगर आप इस चीज को अपने बॉस को दोगे तो आपका बॉस क्या बोलेगा कि यार तुमने इतने सारे कमिट क्यों किए हैं? क्योंकि हर एक कमिट का एक मतलब होता है। अगर आप कोई कमिट करते हो तो उसके अंदर कुछ इन्फॉर्मेशन होती है, आपने कुछ फाइलें चेंज की तो वो फाइलें वो कमिट मैसेज से पता चलती है कि ये फाइलें किस चीज़ से रिलेटेड थी, ठीक है। अब आपने यहाँ पे क्या लिखा, आपने यहाँ पे लिखा कि step one adding button, step two ये वो, ये क्या थे, अननेसेसरी कमिट थे, क्योंकि आपने अपने फायदे के लिए किए, to be in safe side कि मैं अपने चेंजेस लॉस्ट ना करूँ। आपका बॉस सिर्फ एक कमिट देखना चाहता है, क्योंकि आपके जैसे वहाँ पे कई सारे लोग काम करते हैं, तो कभी कमिट हिस्ट्री के अंदर हम जाके देखते हैं तो वहाँ प्रॉपर अगर मैसेज दिखे कि इंप्लीमेंटेड लाइव क्लासेस फीचर, और उसके अंदर जितना भी मैंने लाइव क्लास के फीचर को इंप्लीमेंट करने के लिए काम किया वो सारा आ जाए, यानी एक कमिट के अंदर सारा काम आ जाए, अननेसेसरी कमिट ना रहे। अभी अपने क्या है कि ये, ये कमिट अननेसेसरी है, इन फाइलों को हमने कमिट उस टाइम पे इसलिए किया था कि हम एक बार कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, हम ये चाह रहे थे कि यार अपना डेटा लॉस्ट ना हो, या फिर एक लेवल तक का हमने काम कर दिया स्टेप वाइज स्टेप, तो इसको एक बार के लिए कमिट कर दो ताकि किसी वजह से अगर कंट्रोल जेड भी हो जाए तो अपने चेंजेस ना उड़े। तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि अगर आप एक ब्रांच के अंदर मल्टीपल कमिट करते हो, ठीक है, एक फीचर को इंप्लीमेंट करने के लिए, ठीक है, और आप करोगे, डेफिनेटली करोगे, या तो कभी आप कोई फाइल भूल जाओगे उस कमिट के अंदर ऐड करना, या फिर कुछ कुछ किसी भी रीजन से आप करोगे अपनी डेली लाइफ के अंदर, मुझे पता है क्योंकि मैं भी करता हूँ। अब आपका एंड गोल क्या है कि जब मैं इस चेंजेस को अपने बॉस को दूँ पुल रिक्वेस्ट के लिए, तब उसको ये गंदे कमिट ना दिखे, उनको इन सब कमिट को मिला के एक कमिट दिखे, proper commit implemented लाइव क्लासेस फीचर। और अगर उसको एक कमिट दिखेगा कितना शानदार लगेगा, आपकी पीआर के अंदर एक कमिट है, आपने उस फीचर को इंप्लीमेंट किया है, ठीक है। तो उसके भी समझ में आएगा दिमाग में, अदरवाइज वो बोलेगा यार क्या कमिट है, एडेड बटन ये वो, ये किस चीज के लिए है। तो मेरे कहने का मतलब क्या है, अगर आप मल्टीपल कमिट्स को मर्ज करके एक सिंगल कमिट बनाना चाहते हैं, उसके पीछे रीजन कोई भी हो सकता है। या तो आपको कंपनी से ऊपर से ऑर्डर आ जाएंगे या आपको खुद को पता चल जाएगा। ये आपको कैसे पता चलेगा, जब आप रियल वर्ल्ड के अंदर काम करोगे तो आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा। क्यों? क्योंकि इन दिनों हम जो पढ़ रहे हैं वो एडवांस कॉन्सेप्ट है, वो आपकी गिट जर्नी को, वो आपकी सॉफ्टवेयर जर्नी को प्रो बनाता है, ठीक है। अगर आप नॉर्मली गिट यूज करते हो तो आप नॉर्मल यूजर हो, लेकिन अगर आप एक प्रो यूजर बनना चाहते हो, बाकी किसी भी लोगों को नहीं पता कि इस तरीके का भी गिट के अंदर कुछ फीचर है, लेकिन अगर आपको पता है तो आप जो काम करते हो वो कितना क्लीन दिखेगा, और अगर क्लीन दिखेगा तो डेफिनेटली आप लाइफ के अंदर आगे बढ़ोगे। तो अब आपको समझ में आ गया Git Squash का मतलब क्या होता है कि कमिट को स्क्वेश करना, ठीक है। कमिट को स्क्वेश करने का मतलब क्या होता है, मल्टीपल कमिट को, को कंबाइन करके एक सिंगल कमिट में लाना, ठीक है। सिंगल कमिट के अंदर आप कितने भी कमिट को कंबाइन कर सकते हो। अब इसको करना कैसे है, उसके लिए मैं पहली बार आपको कमांड बताऊंगा। अब आप कहोगे कि सर आपने तो वादा किया था कमांड नहीं, वीएस कोड से बताऊंगा, वीएस कोड से बताऊंगा, लेकिन वो आपके लिए थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है। इसके नेक्स्ट वीडियो जब आप देखोगे तब इस बात का आपको पता चल जाएगा कि क्यों कंफ्यूजिंग हो सकता था। नेक्स्ट वीडियो में मैं यही काम आपको वीएस कोड से भी करके दिखाऊंगा, लेकिन आपको नेक्स्ट वीडियो तक का वेट नहीं करना है। आज मैं जो बता रहा हूँ उसी को आप फाइनल मान लीजिएगा, ठीक है। आप मेरी बात मानिए, मैं इस पूरी सीरीज के अंदर आपको बोला था कमांड नहीं सिखाऊंगा, ये एक कमांड सिखा रहा हूं तो आप समझिए इसके पीछे बड़ा रीजन है, ठीक है। तो उस चीज को आप ध्यान मत दीजिए। तो आज हम क्या सीखेंगे, अगर मैं एक लाइन में कंक्लूड करूं, आपको अगर मल्टीपल कमिट को कंबाइन करके एक सिंगल कमिट बनाना है तो वो कैसे करेंगे, वो क्यों करना है, उसके पीछे कई रीजन हो सकते हैं, आपको रीजन ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा। एक रीजन मैंने आपको बता दिया कि अगर आप अननेसेसरी कमिट अगर आपको दिखते हैं, ठीक है, आपके कोड की गलती की वजह से या किसी भी वजह से, तो अगर आप मल्टीपल कमिट करते हो अननेसेसरी एक फीचर को इंप्लीमेंट करने के लिए, तो बेटर है जब आप उस कोड को मर्ज करो तो आप एक सिंगल कमिट बना दो, जिससे क्या होता है हिस्ट्री क्लीन रहती है, लोगों को पता रहता है देखने वाले को कि हाँ इस कमिट के अंदर सारा का सारा काम हुआ है इस फंक्शनलिटी से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स अब मुझे लगता है कि मैंने आपको थ्योरी में काफ़ी अच्छा समझा दिया है और आपके अंदर मोटिवेशन भी आ गया कि हाँ मैं चीज़ तो बड़ी गजब की बोल रहा था। भले ही आज आपके लिए काम की ना हो, लेकिन जब आप रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट पे काम करते हो तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको कहता हूँ कि जब आप शाम को अपना काम कर दो तो बेटर है कि आप उस कोड को गिट के ऊपर चेक इन करो, आप कमिट बनाओ, अननेसेसरी कमिट बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है, बट आप उसको चेक इन करो ताकि कल को अगर आपका कंप्यूटर भी उड़ जाए, कुछ भी हो जाए, तो आप अपने चेंजेस को लॉस्ट ना करो। ये बेस्ट प्रैक्टिस होती है। तो चलिए फ्रेंड्स अब फटाफट हम चलते हैं अपने वीएस कोड पे और देखते हैं कि इसको प्रैक्टिकली किस तरीके से करेंगे।
फ्रेंड्स, मैं अब अपने वी एस कोड पे आ चुका हूँ, अपने सीईओ भैया के पास आ चुका हूँ और आज मान लीजिए कि हमको सब्सक्रिप्शन के फीचर पे काम करना है। तो सबसे पहला क्या होता है गिट के अंदर बेस्ट प्रैक्टिस में मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि सबसे पहले अगर आपको किसी एक नए फीचर के ऊपर काम करना है, किसी बग फिक्स पे करना है, किसी पे भी करना है, सबसे पहले आप एक ब्रांच बनाइए। ब्रांच कैसे बनाओगे? जो आपकी मेन ब्रांच है, आपकी कौन सी मेन ब्रांच है वो जब आप अपने प्रोजेक्ट के अंदर काम करोगे तो आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगी। ये मेरी मेन ब्रांच है, इससे मैं एक नई ब्रांच बनाऊंगा, लेकिन आपको ध्यान रखना है मेन ब्रांच से नई ब्रांच बनाने से पहले आपको मेन ब्रांच को अपडेट करना होता है। वो क्यों करना होता है? क्यों? क्योंकि आपके प्रोजेक्ट में मल्टीपल लोग काम करते हैं और आपकी एक ब्रांच के अंदर हो सकता है कि आज आपने कोड पुल किया है और कल आप एक नए फीचर के ऊपर काम कर रहे हो, तो हो सकता है कि किसी और लोग ने उस ब्रांच के अंदर कुछ और कोड पुश कर दिया हो। तो जब भी आप एक नई ब्रांच बनाते हो, ध्यान रखिए इस चीज को कि सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि आपकी मेन ब्रांच कौन सी है। मेन ब्रांच से हमको हमेशा एक नई ब्रांच बनानी है, लेकिन उससे भी पहले हमको क्या करना है, मेन ब्रांच को अपडेट करना है। कैसे अपडेट करेंगे? आप यहाँ पे आइए गिट पे, ये आपकी मेन ब्रांच है, देखिए। तो इसको क्या होता है कि अभी आप देखिए यहाँ पे आपको पुश का सिंबल आ रहा है, यहाँ पे पुल का सिंबल आएगा तब आपको अपडेट करने की नीड है, अभी आपको अपडेट करने की नीड नहीं है। यहाँ पे आप देख भी सकते हो कि जीरो इनकमिंग और एट आउटगोइंग, यानी कि हमारे पास ज्यादा कमिट है, तो इस केस में आपको अपडेट करने की जरूरत नहीं है। जब भी आपको यहाँ पे डाउन एरो का सिंबल दिखे आपको डेफिनेटली उसको अपडेट करना ही करना है। उसके बाद में हमको यहाँ पे क्लिक करना है, नई ब्रांच बनाना है। नई ब्रांच का नाम क्या दें, सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन हाइफन वीएस, ठीक है। मैं कुछ भी नाम दे रहा हूँ। ये क्या आ रहा है, ऑलरेडी एग्जिस्ट, सॉरी इस नाम से ब्रांच ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पेमेंट यूपीआई। मैं इस नाम की एक ब्रांच बनाई। अब आप ध्यान से देखिए, मैंने पेमेंट यूपीआई नाम की ब्रांच बनाई। अब मुझे पेमेंट के ऊपर काम करना है, ठीक है। अब हमको पेमेंट का फीचर इंप्लीमेंट करना है, तो मैं एक नई फाइल बनाता हूँ और इसका नाम क्या दे देता हूँ मैं, पेमेंट डॉट पी एच पी, ठीक है। एंटर किया और अब आप देखिए यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पेमेंट इन प्रोग्रेस, ठीक है। यहाँ पे लिख देता हूँ एडेड फोन पे, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्टेप वन। ये मैं क्यों लिख रहा हूँ अभी आपको पता चल जाएगा, स्टेप वन, ठीक है। और स्टेप वन के अंदर हमने क्या किया कि एक तो payment dot P H P add की और उसके बाद में हमने एक फाइल और ऐड कर देता हूं मैं, यहाँ पे आया, एक नई फाइल बनाता हूँ, U P I dot P H P, ठीक है, एंटर किया और यहाँ पे लिख देते हैं दिस इज UPI file. अब क्या हुआ कि मेरा काम कंप्लीट हो चुका है एक स्टेप का, और आज मैं चाहता हूँ कि मैं इन दोनों फाइल के चेंजेस को सेव कर लूँ। ये क्या एच पी एच क्या हो गया, पी एच पी लिखना था मुझे, ठीक है। तो मुझे क्या है कि मेरा पेमेंट का काम आज का थोड़ा सा हो गया, एक स्टेप मैंने अचीव कर लिया है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको कमिट कर देता हूँ। तो मैं क्या लिखता हूँ, एडेड फोन पे फीचर, ठीक है। और एक काम करता हूँ, मैं इस फाइल को रीनेम कर देता हूँ, ठीक है। अभी आपको बताता हूँ मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ। इसको मैं अनस्टेज करता हूँ, इसको मैं रीनेम करके लिखता हूँ, राइट क्लिक करके, कहाँ गया, रीनेम किया, फोन पे, ठीक है। ये क्यों कर रहा हूँ अभी आपको समझ में आ जाएगा। This is PhonePe file. यहाँ पे मैं आता हूँ, वापस इसको स्टेजिंग एरिया के अंदर डाल देता हूँ, और ये मेरा हो गया step one completed, step one added PhonePe feature. अभी अपना काम कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन हमने एक स्टेप का काम कर दिया, तो मैं इसको कमिट कर देता हूँ, ठीक है। अगले दिन क्या हुआ कि हमको पेटीएम के ऊपर काम करना है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया स्टेप दो और यहाँ पे लिख देते हैं एडेड पेटीएम, ठीक है। और एक अपन पेटीएम डॉट पी एच पी नाम की फाइल भी बना देते हैं, अभी बनाते हैं। ये मैं क्यों कर रहा हूँ अभी आपको पता चल जाएगा, पेटीएम डॉट पी एच पी, और हम मान रहे हैं कि this is Paytm file. Save करते हैं, यहाँ पे आके कमिट करते हैं और लिख देते हैं step two Paytm implemented, commit करते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट डे हमको काम करना है किसके ऊपर, गूगल पे के ऊपर। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं स्टेप थ्री, ठीक है। ये मैं फाइलों के अंदर चेंज कर रहा हूँ, एक्चुअल कोड के अंदर। अब मैं अभी यहाँ पे एक्चुअल कोड तो लिखूंगा नहीं, इसलिए मैं आपको सिर्फ फाइलों में अंदर चेंज कर करके बता रहा हूँ। यहाँ पे अपन लिख देते हैं गूगल पे, ठीक है। और अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसको कमिट कर रहा हूँ। उससे पहले मैं एक फाइल और ऐड कर देता हूँ गूगल पे की। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ गूगल पे डॉट पी एच पी और लिख देता हूँ दिस इज गूगल पे। अब ये मैंने क्यों किया है अभी आपको समझ में आएगा। अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्टेप थ्री एडेड गूगल पे। यहाँ पे हुआ, यहाँ चेंजेस को स्टेज कर दो, कमिट किया और हो गया। अब हमको क्या करना है, हम भूल गए यार कि स्टेप वाला है ये हमको हटाना था, तो चलो ये हटा देते हैं। और यहाँ पे सारा काम हो चुका है, पेमेंट कंप्लीटेड लिख देते हैं, सक्सेस। और अब मैं कह रहा हूँ कि हाँ अब मेरा पेमेंट से रिलेटेड सारा काम हो चुका है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कंप्लीटेड या इम्प्लीमेंटेड पेमेंट फीचर, ठीक है। और यहाँ पे मैं इसको स्टेजिंग एरिया के अंदर डाल देता हूँ, कमिट कर देता हूँ। अब आप इस चीज़ को ध्यान से देखिए, मैं इसको करता हूँ क्लोज ऑल। अब मैं अगर आपको गिट ग्राफ दिखाता हूँ तो देखिए, जब आप पुल रिक्वेस्ट करके अपने बॉस को दोगे, ये क्या आ गया भाई, एक्सपेंड प्रो ट्रायल, ये क्या आ गया, सो अपने पास ये पड़ा है ना, इससे देख लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया है कि मेन ब्रांच से हमने एक नई ब्रांच बनाई है, ठीक है। यहाँ से अगर आपको सही से नहीं दिख रहा है तो आप समझिए, अगर मैं यहाँ पे शो ऑल पे सिर्फ पेमेंट वाली करता हूँ, सॉरी, तो आप देखिए कि हमारी ये पेमेंट वाली ब्रांच है, ये किससे बनी है, मेन से। मेन से बनने के बाद में हमने क्या किया, इसके अंदर यहाँ पे कोई दूसरा तरीका नहीं होता कि शो रिमोट ब्रांचेज, एक चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ अगर ये आपको कंफ्यूज कर रही है, हम्म, चलो यहाँ से दिखाता हूँ मैं। कमिट डिटेल्स के अंदर आते हैं और आप देखिए, चलो मैं एक काम करता हूँ, आपको अभी ये ग्राफ समझ में नहीं आ रहा है ना कि ये मेन से क्या है, तो एक बार के लिए मैं मेन ब्रांच के अंदर जाता हूँ और यहाँ पे कमिट कर देता हूँ। वो क्यों कर रहा हूँ अभी आपके समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं कुछ भी फाइल के अंदर चेंज करता हूँ, ये किया और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कुछ भी, अरे सॉरी मैं कुछ का कुछ कमिट कर दिया। अब मैं अपनी उस ब्रांच के अंदर वापस चला जाता हूँ। ये मैंने क्यों किया, just to make you understand. अभी आप देखिए, अब मैं अगर आपको गिट ग्राफ दिखाता हूँ, तो अब आप देखिए, अगर मैं यहाँ पे 100 और ब्रांचेज करता हूँ तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो कि यहाँ तक ये कौन सी ब्रांच चल रही थी, मेन ब्रांच चल रही थी। लेकिन मेन ब्रांच से आपने एक नई ब्रांच बनाई, ये वाली, कौन सी, पेमेंट यूपीआई वाली। और इसके अंदर आपने कौन कौन से कमिट किए, एक आपने किया added PhonePe feature, Paytm implemented, added Google Pay, और उसके बाद में आपने लिखा एडेड पेटीएम फीचर, ठीक है। और उसके बाद में सबसे लास्ट में आपने लिखा proper commit message implemented Paytm feature. अब मैं अगर आपको सिर्फ इसी ब्रांच के कमिट दिखाता हूँ तो आप देखिए कैसे हैं। यहाँ पे है step one, step two, step three और उसके बाद में आपने लिखा इम्प्लीमेंटेड पेटीएम फीचर। यानी कि तो अब हमने यहाँ पे क्या किया कि हमको बोला गया था कि एक पेमेंट का फीचर ऐड करो, हमने एक नई ब्रांच बनाई, उसके अंदर हमने चार कमिट किए और इन चारों कमिट के अंदर हमारा पेमेंट का सारा काम है। लेकिन अब अगर आपसे कोई पूछे कि बताओ आपने पेमेंट का काम करने के लिए कौन-कौन सी फाइल ऐड की, तो आपको क्या होगा, इन चारों तीनों चारों कमिट के अंदर जा जाके देखना पड़ेगा। और आप अपने बॉस को भी बोलोगे तो बॉस क्या बोलेगा, यार क्या किया है यार तुमने step one, step two, step three. अगर इसको कोई प्रोफेशनल लोग देखेगा और वो बोलेगा कि पेटीएम के लिए, सॉरी पेमेंट के लिए कौन-कौन सी फाइल ऐड की गई थी, तो इसको कैसे देखेंगे? तो वो आप कहोगे कि मैं क्या करूँ बॉस फिर, तो बॉस बोलेगा कि यार ये तीन चार कमिट ना दिखी, ये एक ही कमिट दिखाओ, एक ही कमिट के अंदर इनमें जितना काम किया वो तुम एक ही कमिट के अंदर ले आओ और एक प्लेन कमिट डालो इम्प्लीमेंटेड पेटीएम, सॉरी मैं बार बार पेटीएम बोल रहा हूँ, इम्प्लीमेंटेड पेमेंट फीचर। कितना अच्छा लगेगा। हाँ, तो अब हमारा लक्ष्य क्या है कि हमको इन चार कमिट को मिला के एक कमिट बनाना है। फाइलें चारों कमिट की रखनी है लेकिन कमिट एक रहेगा, ठीक है। और उसको हम जो नाम देना चाहिए वो नाम हम दे सकते हैं। वो कैसे करेंगे अब आप ध्यान से सुनिए। अब आपको, अगर आप मेरी सीरीज शुरू से फॉलो करते हैं तो मैं आपको सीईओ और फाउंडर का कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, लेकिन फिर भी नहीं पता तो देखिए ये हमारे हैं फाउंडर भैया। आज तक हमने जितना काम किया वीएस कोड की हेल्प से किया, लेकिन ये काम हम अपने फाउंडर भैया की हेल्प से करेंगे। कौन सा काम? इन चारों कमिट को मिला के एक कमिट बनाने वाला है। ये क्यों करेंगे ये आपको इसके नेक्स्ट वीडियो में ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा, लेकिन आपको जितना हो सके आपको इसी से करना है, ठीक है। अब फ्रेंड्स आपको सबसे पहले क्या करना है, जो आपका गिट बेस है इसको आप अपने प्रोजेक्ट के पास ले जाइए। प्रोजेक्ट के पास ले जाने का मतलब क्या हुआ, आप सीडी कमांड लिखिए और अपने इस प्रोजेक्ट का पाथ कॉपी कर लीजिए। कैसे करेंगे, कोई भी फाइल के ऊपर आप राइट क्लिक कीजिए, नीचे आइए और कॉपी पाथ पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे राइट क्लिक कीजिए, पेस्ट कीजिए और उसके बाद में इस फाइल का नाम हटा दीजिए और जितने भी बैक स्लैश है उसको आप फॉरवर्ड स्लैश बना दीजिए।
अब क्या होगा, जैसे ही आप एंटर करोगे तो देखिए आपका जो ये गिट बेस है, फाउंडर भैया है, वो आपके प्रोजेक्ट के पास आ चुके हैं और इन्होंने बता दिया कि अभी आपकी करंट ब्रांच है वो पेमेंट यूपीआई है। अगर आप यहाँ पे आके भी देखोगे, सॉरी ये दो दो क्यों ओपन हो गए, तो आप देखोगे ये पेमेंट यूपीआई अपनी करंट ब्रांच है। अब अगर मैं यहाँ पे एक बार आपको कमिट दिखा देता हूँ अपने पास कौन कौन से कमिट है, तो आप लिखिए git log hyphen hyphen one line. ये कमांड आपको याद नहीं रखनी है, बस जस्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ कि अपने को इन चार कमिट को कंबाइन करके एक कमिट बनाना है। ठीक है, कितना है, एक दो तीन चार, ठीक है, ये चार है। तो अब आपको क्या लिखना है कमांड के अंदर, यहाँ पे आपको अगर इस तरीके से दिखता है तो आप क्यू दबा दीजिए। अब कितने को कंबाइन करके एक बनाना है, मैं बार बार रिपीट क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, चार को। तो आपको कमांड क्या लिखनी है, Git rebase हाइपन आई, इतना आप याद रखिए, Git rebase हाइपन आई। और उसके बाद में आप लिखिए हेड और ये लगाइए। और अब आपको कितने कंबाइन करने हैं, चार, चार लिख के एंटर कर लीजिए। जैसे ही आप एंटर करोगे आपके सामने इस तरीके का विंडो ओपन हो जाएगा। इसको देख के घबराना नहीं है, लेकिन यहाँ पे सावधानी बरतनी है। अब अगर आपको इस विंडो को देख के कभी भी डर लग जाए कि यार पता नहीं क्या हो गया यार, ये तो गड़बड़ हो गया, मुझे तो आपको समझ में ही नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है। आप यहाँ पे आइए, अपना टर्मिनल ओपन कीजिए, एक नया टर्मिनल, और यहाँ पे आप लिखिए Git rebase hyphen hyphen abort. जब भी आपको कहीं पर भी डर लगे आप अबोर्ट कर दीजिए, एंटर करके यहाँ से इसको क्लोज कर दीजिए, कोई डर नहीं है। लेकिन अभी हम डर नहीं रहे हैं, ठीक है। तो अब हमको क्या करना है, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले आपको दबाना है अपने कीबोर्ड का आई बटन। जैसे ही आप आई बटन दबाओगे तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा, बस आपको दबाना है, ठीक है। बहुत कुछ हो गया, आपको दबाना है। अब आप अगर एक चीज को नोटिस करोगे तो देखिए ये जो कमिट आपको बता रहे हैं ये किस ऑर्डर में है। सबसे पहले हमने कमिट ये किया, उसके बाद में ये किया, उसके बाद में ये किया, उसके बाद में हमने ये किया। यानी कि जो सबसे लास्ट में हमने कमिट किया था वो सबसे नीचे आ रहा है। इस चीज को आप ध्यान से सुनिए कि जो हमने सबसे लेटेस्ट कमिट किया, सबसे लेटेस्ट कमिट हमने कौन सा किया, अगर मैं आपको यहाँ पे आके बताऊं या ग्राफ के अंदर बताऊं तो आप देखिए सबसे लेटेस्ट कमिट है इंप्लीमेंटेड पेमेंट फीचर। उससे पहले हमने किया था ये, उससे पहले, लेकिन यहाँ पे क्या ऑर्डर उल्टा आ रहा है। अब आप क्या कर सकते हो उस चीज को आप ध्यान से सुनिए। आप स्टेप टू में अपने जो काम किया, यानी ऊपर के कमिट को नीचे मर्ज कर सकते हो, नीचे को ऊपर नहीं ले जा सकते, ठीक है। मेरे कहने का मतलब आप जो ये वाला कमिट है इसको प्रीवियस के अंदर मर्ज कर सकते हो, स्टेप थ्री को स्टेप टू के अंदर मर्ज कर सकते हो, स्टेप टू को स्टेप वन के अंदर मर्ज कर सकते हो, इन तीनों को इसके अंदर मर्ज कर सकते हो, लेकिन इसको इसके अंदर नहीं करना है, कभी भी नहीं करना है, ट्राई भी नहीं करना है। मैंने भी नहीं किया, कॉन्फ्लिक्ट आ सकता है, कुछ भी हो सकता है, अपन क्यों उल्टा सीधा ट्राई करें। तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि जो सबसे लेटेस्ट है वो सबसे नीचे आ रहा है, लेकिन अपन क्या कर रहे हैं कि सबसे लेटेस्ट को पुराने वाले के साथ ही मर्ज करेंगे। ये मैंने क्या दबा दिया, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे लिखना है एस। अगर आपके कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आपको जितने कमिट है वो मर्ज करने हैं, नीचे से आप एस एस लिखते जाइए, तीन के लिए आपको एस लिखना है बस। इससे क्या होगा कि ये तीनों जो कमिट है ये तीनों मर्ज हो जाएंगे ऊपर वाले में। आपको कहेंगे सर ऐसे कैसे हो जाएंगे, अभी हम करके बताते हैं। जैसे ही आप ये काम कर लो, अब आपको क्या करना है, ध्यान से सुनिए, आपको दबाना है ई एस सी वाला बटन, कीबोर्ड के अंदर सबसे ऊपर ही ऊपर होता है, ई एस सी दबाया, उसके बाद में आपको लिखना है कोलन, ये वाला नीचे देख रहे हो ना ध्यान से, और अब आपको लिखना है डब्लू, सॉरी डब्लू क्यू। जैसे ही आप करोगे एंटर करोगे तो आपके सामने एक और चीज ओपन हो जाएगी। इसको भी देख के आपको घबराना नहीं है। अब आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं करना, हर जगह हैश लगा दो। सॉरी, सबसे पहले आप आई दबाइए, उसके बाद में यहाँ पे आइए, कहाँ पे चला गया हमारा कर्सर, अच्छा इसके अंदर माउस काम नहीं करता है तो आप यहाँ पे हैश लगा दीजिए इन सब की जगह, हैश हैश और हैश। अब आपको जो मैसेज डालना है, आपने चारों कमिट को कंबाइन करके एक बना रहे हो, भले ही आपने तीन के लिए एस लिखा हो, लेकिन अब वो चारों मिलके एक कमिट बनेंगे, तो आप वो कौन सा मैसेज दिखाना चाहते हो, तो आप लिखना चाहते हो I N G hyphen six two four implemented, sorry ये क्या आ गया, इम्प्लीमेंटेड पेमेंट यूपीआई फीचर, ये आपने लिख दिया अपना मैसेज। अब आपको क्या करना है, वापस एस्केप दबाना है, कोलन डब्ल्यू क्यू दबा के जैसे ही आप एंटर करोगे तो अब देखिए कुछ जादू हो गया। जादू क्या हुआ वो मैं अब आपको दिखाता हूँ। आपका इसका काम हो चुका है, इसका काम आपको इतना ही करना है, इसको क्लोज कर दीजिए। अब अगर आप ग्राफ देखोगे तो आप ध्यान से देखिए ग्राफ के अंदर क्या हो गया। ये देखिए मेरा ग्राफ रिफ्रेश हो चुका है। अगर आपको भरोसा नहीं है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। गिट ग्राफ के ऊपर क्लिक करता हूँ। ये गिट ग्राफ आपके पास कहाँ से आएगा, आपको एक एक्सटेंशन डाउनलोड करना है गिट ग्राफ के नाम से। ये मैंने अपने पुराने वाले लेक्चर्स में काफी अच्छे से समझाई है। अब आप देखिए यहाँ पे कह रहा है कि ये आपकी यहाँ पे सवाल नहीं, अपन पेमेंट यूपीआई देखते हैं। आप कह रहे हैं कि देखिए जो पेमेंट यूपीआई वाली ब्रांच है उसके अंदर सिर्फ एक ही कमिट है, तो आपको कि सर बाकी कमिट कहाँ गए? अरे बाकी, तो अब आपको कह रहे बाकी कमिट सच में गायब हो गए? हाँ सच में गायब हो गए, हमने उन सारे कमिट को मिला के एक कमिट बना दिया। अब आपको कहें कि सर एक चीज़ हमें बताइए, जब हम सारे कमिट को मिला के एक कमिट बना देंगे तो इस कमिट के अंदर वो सारी फाइलें दिखनी चाहिए, ऑब्वियसली दिखेगी। क्लिक कीजिए तो अब आप ये देखिए पेटीएम पेमेंट, गूगल पे, फोन पे सारी फाइलें आपको दिख रही है। अच्छा, और अगर आप पेमेंट पे जाओगे तो जो आपने सबसे लेटेस्ट कोड किया वो यहाँ पे दिख जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमने सक्सेसफुली अपने 4-5 कमिट को, जितने भी कमिट को मर्ज करके एक बना दिया। अब अगर यही कोड आप अपने बॉस को दोगे कि बॉस देखो मैंने ये फीचर इंप्लीमेंट कर दिया, तो आपके बॉस देखेगा अरे वाह यार, इन 4 फाइलों के अंदर इसने चेंज किया, 5 फाइलों के अंदर चेंज किया, वो क्लियरली देख सकते हैं। आपके कमिट 1, कमिट 2, कमिट 3 उस तरीके से कुछ भी गंदीवाड़ा नहीं है। तो इसलिए फ्रेंड्स गिट में कमिट को हम मर्ज करके एक कमिट बनाते हैं ताकि हम सारे सारे गंदीवाड़ा रायते को साफ कर सकें। तो अब मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा, और अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। और जो जो मैंने कोलन, डब्ल्यू क्यू, एस्केप ये सारा बताया है, अगर आपको नहीं समझ में आता तो वीडियो को दोबारा देखिए या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर सकते हो। तो अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। अब नेक्स्ट वीडियो इसी का कंटिन्यूएशन में होगा, वहाँ पे हम एक रीबेस जानेंगे। असल में रीबेस क्या होता है। अभी हमने रीबेस कमांड काम में ली, लेकिन ये हमने इनडायरेक्टली काम में ली। असल में रीबेस क्या होता है ये हम अपने नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। अगर आपके कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए।